didwana jila collector कार्यालय के सभागार में jila collector की अध्यक्षता में औद्योगिक क्षेत्र में साफ सफाई व अन्य विभिन्न कार्य को लेकर बैठक आयोजित की है और संबंधित विभाग के अधिकारियों को निर्देशित किया है, जिसमें राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना 2022-2019 के अंतर्गत जिला स्तरीय छानबीन समिति का आयोजन किया गया और उक्त योजना के तहत कुल छह प्रकरणों को विद्युत शुल्क में 100 प्रतिशत छूट हेतु स्वीकृति दी गई, जिसमें मैसर्स हिंदुस्तान इंडस्ट्रीज खसरा ग्राम पांचवा कुचामन को सेमी लेदर के उत्पादन हेतु ग्रीन इंसेंटिव ब्याज अनुदान इन्वेस्टमेंट सब्सिडी इत्यादि की छूट हेतु स्वीकृति दी गई, जिसमें लागत एक करोड़ रुपए तक का अनुदान उद्योग एवं वाणिज्य विभाग द्वारा अगले सात वर्षों तक देय होगा। उक्त योजना में इकाई को नवीन श्रेणी व विस्तार हेतु स्टाम्प ड्यूटी व भूमि रूपांतरण शुल्क हेतु सौ प्रतिशत छूट व मंडी शुल्क, विद्युत शुल्क, इन्वेस्टमेंट सब्सिडी, ब्याज अनुदान इत्यादि का उद्योग को प्रोत्साहन देने हेतु दिया जा रहा है। इसी तरह विवाद एवं शिकायत निवारण समिति का आयोजन हुआ, जिसमें जिले में स्थापित विभिन्न औद्योगिक क्षेत्र से औद्योगिक क्षेत्र के प्रतिनिधियों एवं विभिन्न जिला स्तरीय अधिकारियों के साथ औद्योगिक इकाइयों के संबंध में समस्याओं पर चर्चा हुई। वहीं नावा राजास में नवीन प्रस्तावित औद्योगिक क्षेत्र के नियोजित भूखंडों का पारदर्शिता के साथ लॉटरी के माध्यम से निवारण हेतु आरएम रिको को पाबंद किया और औद्योगिक क्षेत्र में आगमन एवं माल परिवहन के लिए बोरावड़ गौशाला छापर बस्ती हेतु क्षतिग्रस्त रोड के मरम्मत कार्य हेतु खनिज विभाग पीडब्ल्यूडी अधिकारियों को निर्देशित किया। रिको औद्योगिक क्षेत्र परबतसर में पुलिस चौकी पर स्टाफ की संख्या बढ़ाई जाने हेतु भी चर्चाएं हुई। वहीं जीएसएस का रूटीन मेंटेनेंस का कार्य अमावस्या के दिन कराए, क्योंकि अमावस्या के दिन अधिकांश इकाइयों में अवकाश रहता है। औद्योगिक क्षेत्र didwana के पास गंदगी, मृत पशु, अन्य प्रकार का कचरा हटाए हेतु आयुक्त नगर परिषद को पाबंद किया। औद्योगिक क्षेत्र बिंदियाद में पीने के पानी की समस्या का निस्तारण करने हेतु जलदाय विभाग के अधिकारियों को 25 जून से पहले कार्य करने हेतु निर्देशित किया। बैठक में तमाम विभागों के जिला स्तरीय अधिकारी मौजूद रहे।